आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे और इस शख्स की गिरफ्तारी हाल ही में हो चुकी है। और आप लोगों ने देखा होगा और आप लोगों को उस समय भी मैंने बोला था कि ये पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और जिस दिन इन्होंने अपना पद छोड़ा था प्रधानमंत्री का, उसी दिन आप लोगों को ये जान लेना चाहिए था कि इनके साथ कुछ भी हो सकता है। इन्हें उठाकर जेल में भी डाला जा सकता है। अगर आप देखिए कल के दिन अगर इन्हें फांसी भी दे दी जाए ना, तब भी आप लोगों को परेशान नहीं होना चाहिए, आश्चर्यचकित नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को मालूम होना चाहिए वो पाकिस्तान है, वहां कुछ भी हो सकता है। तो आज हम लोग इमरान खान के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। इनका पारिवारिक बैकग्राउंड किस तरह का रहा है, इनकी शिक्षा किस तरह से हुई है और अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर भी काफी चर्चा में रहे हैं। क्रिकेटर के रूप में भी इन्होंने काम किया है और एक राजनीति राजनीतिज्ञ हैं। इन्हें कुछ पुरस्कार भी मिले हुए हैं, इनसे जुड़े कुछ विवाद भी हैं, उन विवादों पर भी हम लोग बात करेंगे। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिए इनका परिवार है और इमरान खान की गिरफ्तारी हुई है। किस मामले में हुई गिरफ्तारी, ये आप देखेंगे एक ट्रस्ट मामले, अल कादिर ट्रस्ट मामले में इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है। और बहरिया टाउन ने पीटीआई अध्यक्ष खान और उनकी पत्नी बुशरा बीबी की स्वामित्व वाली अल कादिर ट्रस्ट को तिरपन करोड़ रुपए की जमीन आवंटित की थी और उसी में एक तरह से इन्हें गिरफ्तार किया गया है। एक बार आप लोग पाकिस्तान को देख लीजिए। ये आप देखिए पृथ्वी है और इसमें आप देखिए ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और यहां आप लोगों को देखने को मिलेगा ये पाकिस्तान है और उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा ही हिस्सा था। और आप देखें लद्दाख हो, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, पांच राज्यों की सीमा हमारी लगती है। बांग्लादेश भी पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन आप देखते हैं कि उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश की आजादी को लेकर भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था और ये आजाद हो गया था बांग्लादेश। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। कौन थी? इंदिरा गांधी थी। अगर हम लोग इमरान खान के वास्तविक नाम देखें, इनका पूरा नाम क्या है? इनका पूरा नाम है अहमद खान नियाजी इमरान, इनका पूरा नाम है। इन्हें इमरान खान के नाम से लोग जानते हैं। पांच अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में इनका लाहौर पाकिस्तान में जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम इकरामुल्लाह खान और मां का नाम शौकत खानुम। और इनके अगर हम लोग बात करें पत्नी की तो बुशरा मनिका रहम खान, इनकी तीन बीवियां हैं। और आप देखते हैं कि दो से डिवोर्स हो चुका है, एक अभी करंट में आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इनके कासिम खान और सुलेमान खान इनके बच्चों के नाम हैं। किसके बच्चों के नाम हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और इनकी अगर हम लोग देखें एक और बात करें हम लोग, इनकी एक और तीन पत्नियां हैं जिनमें आप देखेंगे एक है जेमिमा गोल्ड स्मिथ भी रही हैं इनकी पत्नी। उन्नीस सौ पंचानवे में शादी हुई थी, 2004 में उनकी अलग हो गई थी। एक तरह से आप देखेंगे क्या हो गई थी, तलाक हो गया था, डिवोर्स हो गया था। इस्लाम धर्म है इनका, मुस्लिम है। इनकी स्कूली शिक्षा रॉयल ग्रामर स्कूल इंग्लैंड से हुई और आप देखेंगे कि ऑक्सफोर्ड ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय इंग्लैंड से इन्होंने ग्रेजुएट किया हुआ है। इनकी पार्टी का नाम है पाकिस्तान तहरीक। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पद के लिए काफी चर्चा में रहे हैं एक तरह से। अगर हम लोग इनके क्रिकेटर की क्रिकेट करियर की बात करें तो इमरान ने 16 साल की उम्र से ही क्रिकेट खेलना प्रारंभ किया था और इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ब्लूज क्रिकेट टीम में अपनी जगह बनी और इमरान ने 1971 में बर्मिंघम में इंग्लैंड के खिलाफ अपना पहला टेस्ट मैच खेला था और तीन साल बाद इंग्लैंड के खिलाफ वनडे मैच में हिस्सा लिया था। ये दुनिया के सबसे तेज गेंदबाज माने जाते हैं। 1976 में ये पाकिस्तान लौट आए और 1977 से 1976-77 में इन्हें राष्ट्रीय टीम की तरफ से खेलना शुरू किया पाकिस्तान की टीम से। उन्नीस सौ बयासी में उन्होंने 9 टेस्ट में तेरह दशमलव उनतीस रन पर बासठ विकेट मिले। ये ऑल टाइम बॉलिंग रैंकिंग में तृतीय स्थान पर माने जाते हैं। इन्होंने 75 टेस्ट मैच में 3000 रन 300 विकेट प्राप्त किए और इनका सबसे अधिक स्कोर 136 रन का है। इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में तीन सौ बासठ विकेट लिए और पाकिस्तान के पहले बॉलर और विश्व के चौथे बॉलर बन गए। इन्होंने आप देखेंगे कि 175 वनडे मैच खेले, तैंतीस दशमलव इकतालीस एवरेज से 3709 रन बनाए और इन्होंने वनडे मैच में अधिकतम 102 का रन का स्कोर रहा है। तीस साल की तीस साल की उम्र में उन्नीस सौ बयासी में इन्हें क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया गया और बतौर कप्तान इन्होंने 48 टेस्ट मैच खेले और जिसमें से आप देखें 14 पर जीत दर्ज की। खान ने इंग्लैंड के खिलाफ मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में खेले गए अपने अंतिम ओडीआई उन्नीस सौ बानवे में विश्व कप के ऐतिहासिक फाइनल के छह महीने के बाद इन्होंने क्रिकेट से संन्यास लिया और उन्नीस सौ बानवे में इमरान खान की कप्तानी में पाकिस्तान ने क्रिकेट का पहला वर्ल्ड कप भी अपने नाम किया था। और कप्तानी के दिनों को याद करते हुए इमरान खान कहते हैं कि जब एक क्रिकेट टीम का कप्तान बने थे तो ये इतना शर्मीले थे कि टीम सीधे टीम से बात नहीं कर पाते थे और इन्हें प्रबंधक से कहना पड़ता था कि सुनिए, क्या आप उनसे बात कर सकते हैं। ये बात है जो इन्होंने व्यक्त करना चाहता हूं, इन्होंने अपनी बात कही है। अब बात आती है राजनीतिक करियर की, राजनीतिक सफर इनका। तो इमरान के क्रिकेट के साथ राजनीति में भी अपनी जगह बनी। उन्नीस सौ बानवे में से क्रिकेट से राजनीति में आ गए और उन्होंने इन्होंने 25 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अर्थात न्याय के लिए इंसाफ नामक पार्टी बनाई। कब? उन्नीस सौ छियानवे में। खान ने उन्नीस सौ निन्यानवे में जनरल परवेज मुशर्रफ के सैन्य तख्ता पलट का समर्थन किया, लेकिन 2002 के आम चुनाव में से कुछ महीने पहले उनको राष्ट्रपति पद की भर्त्सना की थी इन्होंने।
और इमरान पाकिस्तान में प्रधानमंत्री पद के लिए प्रबल दावेदार माने जा रहे थे, लेकिन इन्हें सफलता प्राप्त नहीं हुई, इनकी पार्टी दूसरे स्थान पर रही थी। ये चार जगह से चुनाव खड़े में हुए थे, जिनमें तीन जगह से तो ये जीत गए थे, लेकिन चौथी जगह ये लाहौर यहाँ से हार गए थे। अक्टूबर 2002 में ये चुनाव में खड़े हुए और मियाँ मियाँवली से संसद सदस्य बनते हैं। फिर आप देखेंगे कि 22 वर्षों के बाद इमरान की खान की पार्टी को जुलाई 2018 में एक बड़ी जीत मिली और तहरीक इंसाफ पार्टी के नेता इमरान खान को प्रधानमंत्री बनाया गया। प्रधानमंत्री के रूप में इनका कार्यकाल 18 अगस्त 2018 से 10 अप्रैल 2022 तक रहा। 10 अप्रैल को आप देखिए अविश्वसनीय एक तरह से आप देखिए इनके प्रति बहुमत नहीं रहा था, अविश्वास प्रस्ताव ला गया था, जो पास हो गया था इन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। ठीक है, अब आगे क्या राजनीतिक सफर रहता है इनका ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, अभी तक यही है। इन्हें पुरस्कार मिले हुए, इन्हें भी देख लीजिए। उन्नीस सौ बानवे में इमरान खान के कंधे में चोट लगने से तकलीफ थी और इसके बावजूद विश्व कप जीतने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इन्होंने। ऑलराउंडर टिपल में ये तीसरे स्थान पर, जिनमें इन्होंने 3000 रन और 300 विकेट लिए। 1976 से 80 में इन्हें क्रिकेट में ऑलराउंडर होने के लिए the cricket society Wetherell award से सम्मानित किया गया। 1985 में इन्हें ससेक्स क्रिकेट सोसाइटी द्वारा प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला। 2004 में इन्हें अच्छा अच्छा कार्य करने और दान के कार्य करने के लिए लंदन में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देकर सम्मान दिया गया था और इन्हें देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान हिलाल ए इम्तियाज भी शामिल मिला। इन्होंने पाकिस्तान में पहल कैं, पहले कैंसर हॉस्पिटल बनाया, जिनके लिए इन्हें 2007 में मानवतावादी पुरस्कार मिला। 2012 में इन्हें मैन ऑफ द ईयर घोषित किया गया। ग्लोबल पोस्ट के द्वारा शीर्ष नेताओं की सूची में ये तीसरे स्थान पर रखा गया था इन्हें। और इनके द्वारा कुछ किताबें भी लिखी गई हैं, ये किताबें देख लीजिए। A autobiography of imran khan, imran khan cricket skills, Indus Indus journey, a personal view of Pakistan, all round view, warrior race, our journey through the land of the tribal Pathans, Pakistan a personal history. और आप देखेंगे कि विवादों की अगर हम लोग बात करें तो इमरान का क्रिकेट कैरियर कई विवादों से घिरा रहा है। इन पर मैदान में वॉलीबॉल बॉल से छेड़छाड़ कर, कर आरोप लगे। 1981 में एक मैच के दौरान बॉल को बोतल के ढक्कन से खुरचने के कारण इन पर मुकदमा भी दायर हुआ था, लेकिन जीत इन्हीं की हुई थी। इमरान खान जब क्रिकेट खेलते थे तब इन्हें उन्हें प्ले बॉय कहा जाता था और इन्होंने ब्रिटिश अरबपति जेम्स गोल्ड स्मिथ की बेटी जमीमा से निकाह किया, फिर इनका तलाक हो गया। इसके बाद उन्होंने रहम खान से शादी की और 10 महीने में तलाक हो गया। इमरान खान की शादियों और तलाक हमेशा सुर्खियों में रही है, इसके कारण भी चर्चा में रहे। एक तोशा खाना का मामला देखिए, जब पाकिस्तान का कोई राष्ट्रपति होता है, प्रधानमंत्री होता है, वो किसी देश के दौरे पे जाता है, वहां से आप देखिए जो गिफ्ट मिलते हैं महंगे महंगे, वो एक आप देखेंगे एक तरह से आप कहिए तोशा खाना है, जहां आप देखते हैं किसी वस्तु को लाकर रख दीजिए, उस पर देश की देश का हक होता है, देश की संपत्ति होती है वो। तो उसमें से भी कुछ सामान को बेचने का आरोप इन पर लगा था, उसका भी मुकदमा इन पर दायर है, ठीक है, वो भी चल रहा है।
तो ये कहानी है इमरान खान की, एक शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं। और किसी के बारे में भी आपको जानने की दिलचस्पी है तो आप उसका नाम बता सकते हैं, हम लोग उसके बारे में भी बात कर लेंगे, ठीक है।